कभी ये सोचा ट्रांजिटिव को ट्रांजिटिव क्यों कहा जाता है, इंट्रांजिटिव को इंट्रांजिटिव क्यों कहा जाता है? जिसने ग्रामर बनाई उसके पास डिक्शनरी में बहुत सारे शब्द थे, वो एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस भी तो कह सकता था। नमस्कार, this is Kapil Dev Sharma and I once again welcome you to my YouTube channel English by Kapil Dev Sharma. Verbs के चैप्टर का ये सेकेंड वीडियो है और हाँ, अभी तक मैं आपको चार टॉपिक पढ़ा चुका हूँ। नाउन की पूरी सेपरेट प्लेलिस्ट है, आप वहां पर चेक कर सकते हैं। प्रोनाउन कंप्लीट हो चुके हैं, एडजेक्टिव्स कंप्लीट किए जा चुके हैं, आर्टिकल्स फिनिश हो चुके हैं और verbs के चैप्टर का ये सेकंड वीडियो है। हाँ, अगर आप प्रीमियर नहीं देख रहे हैं तो चेक कर लीजिएगा, शायद और भी प्लेलिस्ट होंगी या फिर पूरी ग्रामर कंप्लीटली अपलोड हो चुकी होगी। लास्ट वीडियो में या फिर कहिए फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको इंट्रोडक्शन और टाइप्स ऑफ verbs के बारे में बात की। हाँ, मैंने ज़्यादा कुछ नहीं बताया, लेकिन जितना भी 40 मिनट्स मैंने आपको बोला, एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर कोई नया हो प्रीवियस वीडियो जरूर देख लीजिएगा। सिर्फ शब्दों के मीनिंग के हिसाब से किसी को जज करना लैंग्वेज में ग्रामर नहीं होती। जो लोग मुझसे जुड़े हैं, मैंने इस बात को कई बार समझाया है। एक छोटा सा एग्जाम्पल वापस, कपिल शर्मा शो में कपिल नाउन नहीं है, एडजेक्टिव है। ऐसे कई वेरिएशंस के हिसाब से किसी भी लैंग्वेज को सीखने के लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका verb ही होता है। तो यहां तो हम श्योरिटी दे ही नहीं सकते कि जो शब्द है गो verb है। मैंने लास्ट वीडियो में बहुत आपको डिटेल में इस बारे में जिक्र किया, जो लोग नए हैं प्लीज देख सकते हैं। अदरवाइज मैं क्विकली रिकॉल करके इस वीडियो पर आगे बढ़ूं कि हाँ, इंग्लिश में verbs या किसी भी लैंग्वेज की जो verb होती है वो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि वही आपका टाइम और टेंस डिसाइड करती है, वही आपके सब्जेक्ट, नंबर, जेंडर को सेटिस्फाई करती है। सिंगुलर है, प्लूरल है, verbs चेंज होती हैं। बाकी कोई भी part of speech tense change करने पर चेंज नहीं होता। He is dancing, he will be dancing, he was dancing, he has, जो भी आप कहना चाहें, सारे वेरिएशंस हमेशा verb के चेंज होते हैं। दूसरी बात, verbs अपने फाइनाइट नॉन फाइनाइट के हिसाब से अगर सब्जेक्ट के अनुसार चेंज हो तो ही verb कहलाती है। अगर वो इन्फिनेटिव है तो verb की कैटेगरी से बाहर है, पार्टिसिपल है, जेरंड है। मैंने आपको बहुत डिटेल में समझाया था कि verb की आईएनजी फॉर्म इंग्लिश में verb नहीं होती, या तो वो पार्टिसिपल्स होते हैं या फिर वो जेरंड्स होती हैं। और लास्ट स्लाइड आपको मार्क की थी कि हाँ, verbs इंग्लिश में दो तरह से मैं आपको बेसिक्स में स्टार्ट करके चलूंगा, स्टेप बाय स्टेप, एडवांस्ड भी आप देखते रहेंगे। Main verbs, auxiliary verbs, auxiliary verbs को हेल्पिंग verb कहा जाता है, जिसमें आपकी primary auxiliary be, do, have, is, am, are, was, were, do, does, did, has, have, had, और modal auxiliaries can, could, may, might, shall, should आपको मार्क किए थे। मेन verbs जिसके ऊपर ये वीडियो है, आज स्टार्ट करेंगे अभी से ही। दो कैटेगरीज में आ सकती हैं जिन्हें ऑर्डिनरी verbs भी कहा जाता है, ट्रांजिटिव, इंट्रांजिटिव। तो इसके बारे में डिस्कस करते हैं। लास्ट लाइन पिछले वीडियो की बोलकर, verbs होती क्या है, तो verbs के लिए एक छोटी सी लाइन आपको बोली थी कि हमें रटा होता है क्रिया, आप किन्हीं भी दो लैंग्वेजेस को एग्जैक्टली ट्रांसलेट नहीं कर सकते, और हाँ, verb सिर्फ क्रिया दिखाती है यानी कि एक्शन दिखाती है, तो मैंने आपको कुछ एग्जाम्पल्स या बहुत सारे एग्जाम्पल देके मार्क किया। हाँ, verbs एक्शन दिखाती हैं, बट हर verb एक्शन नहीं दिखा सकती, कुछ आपको स्टेट भी बताती हैं। She is beautiful state है, एक्शन नहीं। He is hungry state है, एक्शन नहीं है। I have a pen कोई एक्शन नहीं है। लेकिन हाँ, he is dancing, she is playing in the garden, ये सारे आपके एक्शन वर्ड्स हो सकते हैं। फर्दर डिटेल्स आप पिछले वीडियो से चेक कर लीजिएगा। In this video we'll talk about transitive and intransitive verbs in English. हाँ जी, हिंदी से साइड रखिए because English में ही इंग्लिश की verbs को जज नहीं किया जा सकता, तो मैं इनकी हिंदी तो नहीं बोल पाऊंगा। जो है उसे आप फ्लैट देखिए, समझने के लिए आप अपनी भाषा का इस्तेमाल कर सकते हैं। माना कि हम लोग रटकर बचपन से पढ़े होंगे, आप में से कई लोग जानते होंगे, लेकिन एक जनरल सी लाइन में मेरी वही आदत है जो हमेशा आपको भी पसंद आती है, जो लोग मुझसे रेगुलर जुड़े हुए हैं, कि हर चीज का रीजन चाहिए। रटी हुई चीजें हमें बुक से भी बहुत मिल जाती हैं। वापस इनके आंसर रखने से पहले एक क्वेश्चन फिर से मेरे पास है कि ट्रांजिटिव को ट्रांजिटिव क्यों कहा जाता है, होता क्या है वो सब जानते हैं। मैं एक बार में बोल दूं, transitive verbs वो होती हैं जिनको अपने साथ ऑब्जेक्ट चाहिए या जिनके साथ ऑब्जेक्ट आते हैं वो ट्रांजिटिव होती है। हाँ जी। अच्छा, जिनके साथ ऑब्जेक्ट नहीं आते उन्हें इंट्रांजिटिव कहा जाता है। हाँ जी सर, यही होती है। तो हमें ही पता है ट्रांजिटिव क्या होती है, इंट्रांजिटिव क्या होती है। कभी ये सोचा ट्रांजिटिव को ट्रांजिटिव क्यों कहा जाता है, इंट्रांजिटिव को इंट्रांजिटिव क्यों कहा जाता है? जिसने ग्रामर बनाई उसके पास डिक्शनरी में बहुत सारे शब्द थे, वो एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस भी तो कह सकता था, वो डायरेक्ट वॉइस इनडायरेक्ट वॉइस भी तो कह सकता था। ये मेरे सेम क्वेश्चन आपसे होंगे वॉइस और नैरेशन पढ़ते वक्त कि सेम क्वेश्चन, भाई वॉइस पढ़ना है ठीक है, पहले ये बताओ एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस क्यों कहते हो, ट्रांजिटिव वॉइस और इंट्रांजिटिव वॉइस क्यों नहीं कहा जाता, डायरेक्ट वॉइस और इनडायरेक्ट वॉइस क्यों नहीं होता, और ऐसे सारे क्वेश्चंस आप स्टेप बाय स्टेप देखें। लेकिन हाँ, हाल फिलहाल का आंसर बहुत ईजी, आशा रखता हूं कि आप लाइफ में कभी इस चीज को ना भूलें। विद रीजन आप डिक्शनरी से वेरीफाई कर सकते हैं, इसके अलावा मेरे पास कोई शब्द नहीं है। हाँ, माना transitive verbs उन्हें कहा जाता है जिनके साथ ऑब्जेक्ट आता है, जिनको इस तरह याद है याद रखिए, कोई परेशानी नहीं है। और इंट्रांजिटिव उन्हें कहा जाता है जिनके साथ ऑब्जेक्ट नहीं आता, ऑब्वियसली उसका नेगेटिव है। कभी ये नोटिस किया इनके नाम इस तरह क्यों रखे गए या इनके पीछे का रीजन क्या है? तो बेस फॉर्मुलेशन के आधार पर ट्रांजिट शब्द का ही मतलब होता है to pass over. I repeat, transit शब्द का मतलब होता है टू पास ओवर। इससे बहुत सारे शब्द बनते हैं, अभी आप देखेंगे। तो वो verbs, थोड़ी लॉजिकल बात है, कॉमन सेंस से समझिएगा, वो verbs जो अपना एक्शन यदि है आगे पास कर देती हैं उन्हें ट्रांजिटिव कहा जाता है। थोड़ा ऑकवर्ड लगा, समझा पाऊंगा, नो प्रॉब्लम।
वो verbs जो अपना एक्शन आगे दे देती हैं उन्हें ट्रांजिटिव कहा जाता है। Transit to pass over, exact grammatical terms हैं। और वो verbs जो अपना एक्शन आगे नहीं दे पाती इनट्रांजिटिव कही जाती हैं, क्योंकि वो आगे अपना एक्शन पास नहीं कर पाई हैं। ये कुछ नया था सर, समझ नहीं आया। ट्रांजिट शब्द के जितने डेरिवेटिव्स आप बना सकते हैं, मैं वही प्रैक्टिकल वर्ड्स रखूंगा जिनको आप जानते हैं। चेक कीजिएगा, वहां पर एक चीज हमेशा दूसरे पर जाती है। कुछ एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। किसी भी ऐसी वेबसाइट से, अमेजॉन है, पेटीएम है, फ्लिपकार्ट है, जहां से भी आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हैं, तो जब वो प्रोडक्ट वहां से भेज दिया जाता है और हमारे घर अभी तक नहीं पहुंचा तो इन ट्रांजिट लिखा आता होगा। कभी नोटिस कीजिएगा, कई ऐसे डिलीवरी पार्टनर्स हैं जो घर तक सामान दे जाते हैं अमेजॉन के बाद। वो जब आप उनका अपना नंबर डालकर चेक करते हैं कि मेरा प्रोडक्ट कहां तक आया, आप में से कई लोगों ने देखा होगा, तो उसे इन ट्रांजिट कहा जाता है। नेक्स्ट टाइम नोटिस कीजिएगा, जो चीज भेज दी है वो अभी ट्रांजिट है, यानी इन ट्रांजिट है, अभी पहुंच रही है, यहां से यहां तक पहुंचने वाली है। अलग शब्दों में ट्रांसफर जैसे शब्द को पिक कर लीजिए। ट्रांसफर जो भी एक स्टेज से आगे अपनी चीजों को पास कर देता है, कह दीजिए यहां से वहां तक अलग तरह चला जाता है, एक जगह से दूसरी जगह तक। ट्रांसफर। ट्रांजिट, जो मैंने प्रोडक्ट ऑर्डर किया बैंगलोर से मेरे घर पर आया था, ट्रांजिट है, ट्रांसफर है। इन शब्दों को जरा इन शब्दों में लिखकर दिखाइए। ट्रांसलेशन कहा जाता है, एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज में हम लोग ट्रांसलेट कर देते हैं, तो ये चीज यहां से यहां तक आ जाती है, उन शब्दों के बदले इन शब्दों को लिखा जा सकता है। ट्रांसजेंडर जैसे शब्द का भी आपको पता होगा, जहां पर चेंज इन स्टेट के बाद वो चीज ऐसी थी पहले, अब ऐसी हो चुकी है। ऑल इन ऑल ट्रांस से बने हुए मैक्सिमम शब्द आपको कहीं ना कहीं यही फॉर्म दिखाते हैं। और english grammar के अनुसार ट्रांजिट शब्द का खुद का मतलब होता है टू पास ओवर, जो मैंने आपसे बार बार कहा। इसीलिए वो verbs जो अपने एक्शन को खुद तक सीमित नहीं रख पाती, एग्जाम्पल्स अभी आप देखेंगे, आगे बढ़ा देती हैं, ट्रांजिटिव कहलाती हैं, because उन्होंने अपना एक्शन आगे पास कर दिया है। और वो verbs जो अपना एक्शन आगे नहीं बढ़ा पाती, खुद पर ही खत्म हो जाती हैं, उनको एक्शन को आगे बढ़ाने की जरूरत नहीं है, उन्हें इनट्रांजिटिव, because वो आगे नहीं बढ़ा पाई, कहा जाता है। एक छोटे से एग्जाम्पल से पिक करते हैं, बाकी आप स्लाइड से देखिएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे कहना चाहूं कि he killed, अब he killed को मैंने यहां लिखा, he killed लिखा है, और मैंने यहां लिखा है she is dancing, कुछ भी ऐसा फॉर्म पिक कर लीजिएगा। ही स्माइल्ड मान लीजिएगा, चलिए दोनों पास में ले लेते हैं, he killed और ही स्माइल्ड। चेक कीजिए, जब मैंने आपसे कहा कि he killed, उसने मार दिया, तो सब्जेक्ट वही है, किल आपकी verb हो गई, लेकिन कॉमन सेंस, ये एक्शन यहां तक सीमित नहीं रहा। जब उसने किसी को मारा है तो वो मारने वाला एक्शन किसी और तक भी पहुंचा होगा। कह दीजिए जो मारा गया उसे आप ट्रांजिटिव कहेंगे, क्योंकि जो सब्जेक्ट था उसने अपना एक्शन यहां तक नहीं रखा, उस एक्शन का इफेक्ट कह दीजिएगा किसी और तक भी पहुंचा। ट्रांजिट किया, ट्रांजिटिव कह दीजिए।
लेकिन ही स्माइल्ड, वो मुस्कुरा रहा था फॉर एग्जाम्पल। अब उसके मुस्कुराने का एक्शन उसी तक सीमित है, इस स्माइल को अपने बाद किसी अलग शब्द की जरूरत नहीं है, जैसे आप verb का ऑब्जेक्ट कह सकते हैं। सेंटेंस अपने आप में कंप्लीट भी नजर आता है, he is smiling, she is dancing. यहां पर मुझे किसी ऑब्जेक्ट यानी इस एक्शन को किसी आगे तक पहुंचाने की जरूरत नहीं है। टाइम फ्लाइज बाय, समय चलता रहता है, हवा बहती रहती है, कोई एक्शन आगे आगे बढ़ाने के लिए ट्रांजिटिव। अब जब समय चलता है तो समय चलता है, इसमें कोई ऑब्जेक्ट तो नहीं आएगा क्योंकि समय के चलने का ऑप्शन खुद तक सीमित है। इस एक्शन को मुझे किसी और के आगे मेंशन नहीं करना। लेकिन इंडिया डिफीटेड, इंडिया ने हरा दिया। अब इंडिया ने अगर हरा दिया तो मुझे नहीं पता डिफीट ट्रांजिटिव है कि नहीं है रटे हुए शब्दों से, लेकिन हाँ मुझे लग रहा है कि जब इंडिया ने हराया होगा तो ये जो हारने वाली बात रही है किसी और तक भी पहुंची होगी, जिसे इनडायरेक्टली हम लोग कह देते हैं किसको हरा दिया, कौन सी टीम को वापस हरा दिया। डिफीट ट्रांजिटिव जाएगी, किल ट्रांजिटिव जाएगी, जबकि स्माइल है या डांस है ये आपकी इंट्रांजिटिव है। एक बार और वापस कहना चाहूं, लॉजिकली आप वेरीफाई करके देख लीजिएगा। ट्रांजिट शब्द का मतलब टू पास ओवर, अपने एक्शन को आगे बढ़ा देना, इसीलिए transitive verbs के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, यानी कि जो इसका एक्शन आगे बढ़ाया जाएगा किस तक पहुंचेगा, ऑब्जेक्ट होगा ऑब्वियसली। और intransitive verbs जो आगे ट्रांजिट नहीं करती, अपना एक्शन आगे नहीं बढ़ा पाती, इसलिए उनको अपने आगे वाले किसी शब्द की एक्स्ट्रा जरूरत नहीं होती। हाँ, इनडायरेक्टली जो हमने रटा था हम उन शब्दों को भी देख लेते हैं। ट्रांजिटिव उन्हें कहा जाता है जिनके पास ऑब्जेक्ट होता है या जिन्हें ऑब्जेक्ट की नीड होती है, और इंट्रांजिटिव उन्हें कहा जाता है जिनको किसी ऑब्जेक्ट की कोई भी जरूरत नहीं होती। Transitive verbs need an object to complete their meaning, whereas intransitive verbs do not need any object to complete their meaning. एक स्लाइड में चेक करते हैं कुछ बेसिक्स के साथ इन एग्जाम्पल्स को। हाँ, उस पर पहुंचने से पहले एक चीज फिर मेंशन कर दूं। फॉर एग्जाम्पल आपके मन में डाउट आती है, परफेक्शन किसी के पास नहीं है, मैं भी नहीं हूं, कभी नहीं हो पाऊंगा, आपको भी डाउट होगी, आप कमेंट्स में लिख सकते हैं। लेकिन फिर भी मान लीजिए कोई ऐसा, सर ये XYZ कोई भी verb है, ये ट्रांजिटिव है कि इंट्रांजिटिव है, तो जो लोग मुझसे जुड़े हैं, जो रिस्पेक्ट करते हैं, समझते हैं चीजों को, आपसे हक से इस बात को बोलना चाहूं, और जो कोई नया हो तो आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूं कि इंग्लिश में मोस्टली यानी ज्यादातर verbs transitive intransitive दोनों तरह बिहेव कर सकती हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। मैं आगे इस बात को वेरीफाई करूंगा इसी वीडियो में, बट प्लीज ध्यान रखिएगा उस रटी हुई कैटेगरी में वापस ना जाए, एटलीस्ट जो लोग मुझसे जुड़े हैं वो तो ना जाएं कि ये ट्रांजिटिव है कि इंट्रांजिटिव है, सर ये ट्रांजिटिव है, तो भाई गिवन सेंटेंस दिखाता है कि वो ट्रांजिटिव है, उसने अपना एक्शन आगे बढ़ा पाया या फिर उसको जरूरत नहीं थी। कैसे आप इसी वीडियो में देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल कुछ verbs को जज करते हैं कि हाँ ये ट्रांजिटिव है या नहीं है, और हमें कभी कोई एग्जाम्पल लिखा मिले तो क्या हमें जरूरत पड़ेगी कि ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव कैसे जज की जा सकती है। Have a look at some examples.
ओके, जो लाइन अभी आपसे बोली उन्हीं को कुछ छोटे मोटे एग्जाम्पल से याद रखते हैं, जिससे कोई नई चीज आपको अगर कभी मिलती है तो आप उसे इस पैटर्न में रखकर चेक कर पाएं। ठीक है, इनिशियल एग्जाम्पल्स की बात करते हैं। आपके डाउट्स होंगे, मैं खुद समझाना चाहूंगा। He sat, वो बैठ गया। साउंड्स कंप्लीट, खुद से देख लीजिए, नेचुरल एक्शन। मुझे हिंदी नहीं आती, एज अ नेटिव स्पीकर बोलना आता है। अगर आप मुझसे पूछे संधि कौन सी है, समास कौन सा है, विग्रह कहां पर है, मुझे नहीं आता, माफ कीजिएगा। लेकिन हाँ, नेटिव स्पीकर हैं, बोल लेते हैं। लेकिन लैंग्वेज को जज किया जा सकता है, कई चीजें तो लैंग्वेजेस में कॉमन होती हैं, तो सेंस कंप्लीट है इनकम्प्लीट है, जरा इन टर्म से जज कर लेते हैं। The very first one, he sat, वो बैठ गया। अब एक चीज मैं बोल दूं, क्योंकि लाइव क्लास नहीं है, आप मुझसे पूछ नहीं सकते इस वक्त, हाउएवर कमेंट्स में आप डाउट्स लिख सकते हैं। सर वो कहां बैठ गया, इनकम्प्लीट है ना, तो ट्रांजिटिव हुई ना। तो नेक्स्ट टॉपिक एडवर्ब्स, अगर आप प्रीमियर नहीं देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, और अगर प्रीमियर देख रहे हैं तो बहुत जल्द पढ़ेंगे। तो एक छोटी सी बात कह दूं कि प्लेस दिखाने वाली चीजें, टाइम दिखाने वाली चीजें, किसी काम को करने का तरीका दिखाने वाली चीजें, मैनर जिन्हें कहा जाता है, एडवर्ब्स होती हैं, verbs नहीं होती, और verbs के ऑब्जेक्ट नहीं हो सकते because subject, object, noun, pronoun होते हैं जो मुझसे जुड़े हैं। आपको इस बात में क्लैरिटी होगी। रामबाण में से एक चीज, किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हमेशा नाउन प्रोनाउन रहता है। तो आपकी डाउट आ सकती है, जैसे मैंने लिखा नहीं यहां पर कि he is going, वो जा रहा है, फिर देख लो वो जा रहा है, सर कहाँ जा रहा है? अब डाउट तो हमारी ये भी ना इनकम्प्लीट लग रहा है, कहाँ जा रहा है। तो जो आंसर आप वेयर से देंगे वो कभी ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव नहीं करेगा, वो एडवर्ब की कैटेगरी में है। फर्दर डिटेल्स एडवर्ब में देखें तो ऐसी डाउट्स मन में ना रखिएगा, वेयर का आंसर, when का आंसर डिक्शनरी से चेक कीजिए। वेयर इंग्लिश में एडवर्ब होती है, verbs के ऑब्जेक्ट नहीं दे सकती। Okay, so he sat, natural tone में देख लीजिए, वो बैठ गया, चुपचाप बैठ जाओ, बैठ गया बेचारा। अब नीचे बैठा ऊपर बैठा वो प्लेस है, एडवर्ब है। He sat, मुझे तो सुनने में कंप्लीट लग रहा है, तो शायद इसके साथ किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत ना हो। She was smiling, क्यों मुस्कुरा क्यों रहे थे, क्यों मुस्कुरा क्यों रहे थे? अब she was smiling, sir मैं नहीं हंस रहा था, वो हंस रही थी। अब उस केस में जो भी हंस रहा था, सेंटेंस का सेंस मुझे कंप्लीट नजर आता है। मुझे नहीं लगता कि मेरे बैठने का एक्शन किसी और तक पहुंचेगा, मेरे मुस्कुराने का एक्शन किसी और तक पहुंचना कंपलसरी है। She is dancing, वो देखो उनके भाई गाना गा रहे हैं, वो डांस कर रही है। अब उस केस में जब वो डांस कर रही है, नेचुरल सेंस में देखिए, मत समझिए आप ग्रामर पढ़ रहे हैं, रूल से मुझे भी नहीं आती लैंग्वेज, लॉजिकल बात है। She is dancing, वो डांस कर रही है, वो गा रहे हैं, सेंस कंप्लीट नजर आता है। टाइम फ्लाइज बाय, ये एडवर्ब है, माफ कीजिएगा किसी का ऑब्जेक्ट नहीं है। समय चलता रहता है, हवा बहती रहती है, विंड ब्लोज, हवा बहती है। नेचुरल टोन में वो बैठ गया, वो मुस्कुरा रही थी, वो डांस कर रही थी, या है नेचुरल एग्जाम्पल बोल रहा हूं। समय चलता रहता है, हवा बहती रहती है, सारे सेंटेंस मुझे कंप्लीट नजर आते हैं। या कह दीजिए इनके एक्शन को आगे बढ़ाने की जरूरत नहीं है, या डायरेक्ट वर्ड्स में कहिए इनके साथ किसी भी एक्स्ट्रा ऑब्जेक्ट को ऐड करने की जरूरत नहीं है। लेकिन इंडिया डिफीटेड, इंडिया ने हरा दिया। तुम्हें पता है इंडिया ने हरा दिया, एक कॉमन क्वेश्चन नजर आता है, किसको हरा दिया? अब यहां मुझे एडवर्ब्स के आंसर नहीं चाहिए, आशा रखता हूं ऑब्जेक्ट की जरूरत होगी। इनकम्प्लीट सेंस है, मुझे नहीं आती ग्रामर, बट इंडिया ने हरा दिया तो किसको हरा दिया, इनकम्प्लीट सेंस है, कुछ मिसिंग है, शायद कुछ आना चाहिए। अच्छा, I ordered, पता है मैंने ऑर्डर कर दिया, क्या ऑर्डर कर दिया आपने? आपको कुछ एक्स्ट्रा ऐड करने की जरूरत होगी, रटी हुई बातों की बात नहीं कर रहा, नेचुरल सेंस से देखिए। अच्छा, she killed, पता उसने मार दिया, अब उसने मारा होगा तो ऑब्वियसली किसी को तो मारा होगा, आगे बढ़ाने की इस एक्शन को आपको जरूरत रहेगी। He saw, ये कह दीजिए इनकम्प्लीट है, पता है उसने ही देखा था, सुबह सुबह देखा था, अरे सुबह देखा टाइम एडवर्ब, घर पर देखा था प्लेस एडवर्ब, अरे देखा क्या था वो तो बताओ। तो मुझे लगता है ये सेंटेंस अधूरा सा नजर आ रहा है मुझे। The army attack, पता है आर्मी ने फिर से अटैक कर दिया है, किस पर? आपको ऑब्जेक्ट या कोई एक्स्ट्रा वर्ड उसमें मेंशन करना होगा। नेचुरल वर्ड्स बोल रहा हूं, कोई रटे हुए शब्द नहीं है, बड़े बड़े एग्जांपल्स मैंने नहीं लिखे आपको। जिन वर्ड्स का मीनिंग खुद पर कंप्लीट हो जाता है, कुछ आगे ऐड करने की जरूरत नहीं पड़ती, ध्यान रखिएगा प्लेस, मैनर और टाइम की बात ना की जाए, वो एडवर्ब्स होती हैं। वो सारी इंट्रांजिटिव हैं क्योंकि उनके साथ ऑब्जेक्ट नहीं मुझे नीड है। लेकिन जिन verbs के ऑब्जेक्ट हटाने के बाद या बिना लिखने के बाद अगर वो इनकम्प्लीट सेंस देती हैं तो जरूर उनमें कुछ ना कुछ ऐड करने की जरूरत है। जिसको ऑब्जेक्ट चाहिए ट्रांजिटिव कह दीजिए, जिसको ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए इंट्रांजिटिव कह दीजिए। अब जरा इस चीज को जज करते हैं, पहले इनको लिख दूं तो आशा रखता हूं आपको क्लियर होगा। वो बैठ गया, वो मुस्कुरा रहा था, वो डांस कर रही थी, समय चलता रहता है, हवा बहती रहती है, ऐसे सारे एग्जाम्पल्स, इनको किसी ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं है। They must be intransitive in general. So these are the intransitive verbs. Okay, उस बात को वापस कह दूं, अभी देखेंगे आप इंग्लिश में कई verbs ट्रांजिटिव से इंट्रांजिटिव बिहेव कराई जा सकती है, तो वो बात की बात है। अच्छा, इधर आया मैं, इंडिया डिफीटेड, इंडिया ने हरा दिया। तो एक छोटी सी लाइन, जब मैं ये ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता हूँ मुझे समझाने में अच्छा लगता है, आपको भी शायद समझने में अच्छा लगेगा। जो कोई नया हो माफी, कोई पुराना है तो वो रामबाण में लिख दूं पहले कि हमेशा प्रपोजिशंस के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, verbs के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं। किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट नाउन या प्रोनाउन हो सकता है। पुराने वीडियोस रेफर कर लीजिए, use of subjective and objective case of a pronoun में ये सारी चीजें मैंने आपको समझाई थी, इंग्लिश में कई बार काम आती हैं। और चौथा बहुत जल्द आपको ऐड हो जाएगा, मॉडल्स के साथ हमेशा verb की फर्स्ट फॉर्म आती है। ये चार चीजें मेरे पास बेसिक्स हैं, बाकी सब डिराइव हो सकता है। जज कीजिएगा प्लीज, है ना। इंडिया डिफीटेड, पता है इंडिया ने हरा दिया, ठीक है, हरा दिया किसको? अब मैं इस केस में एक कुछ ऐड करने वाला हूं, आपको विजिबल वहां पर ना हो तो यहां लिख देता हूं इंडिया डिफीटेड, उसी के आगे लिख रहा हूं इन ऑस्ट्रेलिया। एक कॉमन एग्जांपल जो हमेशा इस्तेमाल करता हूं, इंडिया ने हरा दिया, यार मिसिंग लग रहा है पता है, इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में हरा दिया। अब कंप्लीट है नेचुरल वर्ड्स में, इंडिया ने हरा दिया, अधूरा किसको हरा दिया? इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में हराया था, कंप्लीट सेंस नहीं नजर आता होगा। अब इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है, आप ये नहीं कह सकते ऑब्जेक्ट नहीं है, क्यों? प्रपोजिशंस के साथ भी तो ऑब्जेक्ट आते हैं, तो ये भी तो ऑब्जेक्ट है, लेकिन किसका? verb का नहीं है, शायद प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। अच्छा इनकम्प्लीट है, चलो मैं और ऑब्जेक्ट ऐड कर देता हूं। आपने बोला था ऑब्जेक्ट ऐड करना है, मैंने ऐड कर दिया। ग्रामर समझा रहा हूं, प्लीज समझिएगा। India defeated in Australia, India ने ऑस्ट्रेलिया में हराया था, किसको? अच्छा 22 रन से हराया था, बाय 22 रन्स। अरे ठीक है, इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में 22 रन से हराया, किसको? अरे तो ठीक है और ऐड कर देता हूं। मान लीजिए लॉर्ड्स के मैदान पर हराया, मुझे पता है लॉर्ड्स ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, लेकिन मैं कितने भी ऑब्जेक्ट ऐड कर दूं, ये 3-4 है। अच्छा पता 26 जनवरी को हराया था, ऑन 26 ऑफ जनवरी। आप एक चीज नोटिस कीजिए, मजाक नहीं कर रहा हूं, लेकिन समझाने की कोशिश है कि आप इसमें 4 ऑब्जेक्ट ऐड कर चुके हैं। मिसिंग ऑब्जेक्ट किसको था? verb को। जबकि आप ऑब्जेक्ट देते किसको जा रहे हैं? प्रपोजिशंस को। तो वो प्रपोजिशंस की नीड कंप्लीट होगी, verb के साथ अभी भी ऑब्जेक्ट नहीं है। इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया में 22 रन से लॉर्ड्स के मैदान पर 26 तारीख को इस अवसर पर हराया। किसको हराया? तो एक काम कीजिए, इतने सारे ऑब्जेक्ट मत दीजिए मुझे, मुझे इनकी कोई नीड नहीं है, एडवर्ब्स हैं सारी टाइम प्लेस दिखाने के लिए। एक काम कीजिए, जो ऑब्जेक्ट आपने प्रपोजिशन को दिया है वो verb को दे दीजिए, यानी डायरेक्टली अगर ये इसके बाद आ जाए, India defeated Australia sounds complete, ठीक है, इंडिया डिफीटेड ऑस्ट्रेलिया, इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को हराया, अब ये चीज कंप्लीट है। अब वो एडिशनल इन्फो होगी, यार 22 रन से हराया, 2 इनिंग से हरा दिया, ऐसा हुआ वैसा हुआ, जो भी आप कहना चाहें, इस मैदान पर उस तारीख को, doesn't matter. India defeated Australia, India ने ऑस्ट्रेलिया को हरा दिया, साउंड्स कंप्लीट। तो जब ऐसी चीजें आपको कई बार काम आएंगी, ये मैंने मजाक में नहीं बोला था, ध्यान रखिएगा। जब आपकी ऑब्जेक्ट की नीड प्रपोजिशन को हो तो प्रपोजिशन को ऐड कर दीजिए, लेकिन जब verb को नीड हो ऑब्जेक्ट की तो verb को देना चाहिए, प्रपोजिशन को देने से verb की नीड कंप्लीट नहीं होती। तो हाँ, जिन verbs को ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है उन्हें ट्रांजिटिव कहा जाता है। सॉरी, जिन verbs को ऑब्जेक्ट की नीड होती है उन्हें ट्रांजिटिव मार्क किया जाता है। So India defeated Australia, defeat अपने आप में इनकम्प्लीट थी, ट्रांजिटिव कह दीजिए। I ordered, पता मैंने ऑर्डर कर दिया है, क्या ऑर्डर कर दिया, कुछ भी लिखिए। A new mobile phone, articles और रफली लिख रहा हूं, माफ कीजिएगा आर्टिकल ड्रॉप करके। I ordered a new phone, a plate of rice, pizza, जो आप कहोगे, मैंने पिज्जा ऑर्डर कर दिया फिर ठीक है आज वही खा लेंगे, जो भी कहिएगा, लेकिन आपको ऑब्जेक्ट मेंशन करना होगा। अच्छा she killed, पता उसने मार दिया, अ स्नेक, जो भी आप, मच्छर मार दिया उसने, she killed a mosquito, mosquito pronunciation जाता है, कुछ भी कह दीजिएगा, लेकिन हाँ आपको जनरल तौर पर ऑब्जेक्ट मेंशन करना होगा, अदरवाइज सेंटेंस कंप्लीट है। एक लाइन वापस मेंशन कर दूं, he saw, पता उसने देखा था, मैंने इस बात को फर्दर आपको और समझाने के लिए फिर से ऑब्जेक्ट लगा दिया, इन the mirror visible होगा आपको, इन the mirror. वैसे एडवर्ब है, आप पढ़ सकते हैं, अदरवाइज अभी मेरे कहने से मान लीजिए एडवर्ब है ये, because place दिखा रहे। He saw in the mirror, उसने देखा था, इनकम्प्लीट। उसने शीशे में देखा था, अरे ठीक है शीशे में देखा, अच्छा उसने सुबह ही देख लिया था, अरे भाई देखा क्या था वो तो बताइए। गलती वहीं पर है, जो आप प्रपोजिशन को ऑब्जेक्ट देना चाह रहे हैं वो प्रपोजिशन को नीड है ही नहीं, उस ऑब्जेक्ट की नीड verb को है। इंडिया डिफीटेड इन ऑस्ट्रेलिया गलत है, इंडिया डिफीटेड ऑस्ट्रेलिया सही है। तो I saw या he saw की बात है, इन the mirror मैंने शीशे में देखा, क्या देखा? या तो मैंने खुद को शीशे में देखा, अदरवाइज सुबह उठकर मैंने सबसे पहले शीशा देखा। आई या he saw the mirror, उसने शीशा देखा। जब गाड़ी हम चलाते हैं शीशा देखना चाहिए, तो he saw the mirror, सबसे पहले उसने शीशा देखा, उसके बाद गाड़ी स्टार्ट की। Sounds complete. और आपको अगर ये मजाक लग रहा हो तो ये मैंने एक छोटे से एग्जाम्पल को समझाने के लिए इतनी आपसे शब्द बोले, और ऐसे कई चीजों को आपने रूल की तरह रटा होगा जिसको मैं डिराइव करके वापस समझाना चाहूं। The army attacked, army ने अटैक कर दिया, पता है कॉमन सेंस कहता है किस पर अटैक कर दिया, आपको ऑब्जेक्ट मेंशन करना होगा। माफी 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 इन शब्दों के लिए, लेकिन हाँ हर वो चीज जो हिंदी में है वो एग्जैक्टली इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं की जा सकती। तो आपने रटा ही होगा इंग्लिश की बुक से रूल्स के आधार पर कि अटैक के साथ ऑन नहीं आता, कई लोगों ने पढ़ा होगा। रिजेंबल के साथ विद नहीं आता, डिस्कस के साथ अबाउट नहीं आता, ऐसे कई रूल्स आपने पढ़े होंगे। मैं प्रपोजिशंस में पढ़ाऊंगा, अगर आप बाद में देख रहे हैं प्लेलिस्ट चेक कर लीजिए, पढ़ा चुका हूं शायद, प्रीमियर देख रहे हैं माफ कीजिएगा। तो जनरल तौर पर एक कॉमन एरर जो एग्जाम्स में यूज की जाती है, वर्बल अपनी बोलचाल में भी यूज ना करें, because army ने अटैक कर दिया, किस पर अटैक कर दिया, तो हम कुछ इस तरह एग्जाम में एरर पूछते हैं, हम लोग बना सकते हैं शायद, the army attacked on the terrorists. अब आप इसको हिंदी में अच्छा पाएंगे, गलत हो तो माफ कीजिएगा please. The army attacked on the terrorists, army ने टेररिस्ट्स पर अटैक कर दिया। अब ये हिंदी में तो आपको पर दिख रहा है, लेकिन आप रूल से रटे होंगे शायद कि अटैक के साथ ऑन का इस्तेमाल नहीं किया जाता। वो इसीलिए नहीं किया जाता क्योंकि इंडिया डिफीटेड ऑस्ट्रेलिया चाहिए, ना कि India defeated in Australia. I saw in the mirror ना होकर I saw the mirror, verb को ऑब्जेक्ट चाहिए और आप किसको देख रहे हैं, दे रहे हैं प्रपोजिशन को, इसीलिए अटैक के साथ एज अ verb ट्रांजिटिव है, इसीलिए ऑन का इस्तेमाल नहीं किया जाता। फ्लैट वर्ड्स हैं, the army attacked the terrorists, आप वेरीफाई कर सकते हैं, अदरवाइज ट्रस्ट मी, और कई लोगों ने पढ़ा होगा, कोई नई चीज नहीं है। The army attacked the terrorists, क्यों? Because attack transitive verb है, ट्रांजिटिव अपने ऑब्जेक्ट खुद रखती है, प्रपोजिशन को ऑब्जेक्ट नहीं देती। हाँ, इसी चीज को थोड़ा और एग्जाम्पलीफाई यानी समझाना चाहूं आपको कि अब आप इस चीज में कोई और चीज ऐड करना चाहें, जैसे काफी बोल लिया मैंने, ये सारे स्टेटमेंट्स कंप्लीट हैं इंट्रांजिटिव, वो सारे स्टेटमेंट्स अब कंप्लीट हो चुके हैं, ट्रांजिटिव हो गए, कंप्लीट सेंस है। लेकिन हाँ, अब यार मेरे को यहां भी ऑब्जेक्ट कुछ ऐड करना है, जैसे सोफे पर ऐड करना है मुझे, घर पर बैठा, छत पर बैठा, यहां बैठा, वहां बैठा, जो आप कहना चाहें। verb ट्रांजिटिव है, उसको ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए। अब आपको जो करना है, आप ऑन सोफा लिखें, एट, कुछ भी लिखिए, मुझे इससे मतलब नहीं है, लेकिन आपको एक प्रपोजिशन मेंशन करना होगा जिसके साथ आपके ऑब्जेक्ट कनेक्ट किए जा सकते हैं। जब आप कहेंगे she was smiling, किस पर हंस रहे थे? मुझ पर हंस रहे थे आप? नहीं, नहीं, मैं आप पर क्यों हंसूं भाई, मैं तो उस पर हंस रहा था। पढ़ा होगा स्माइल के साथ एट लिखते हैं, एट हिम, एट हर, जो भी आप कहना चाहें। नहीं, मुझे नहीं लिखना, मैं तो ये लिखूंगा she was smiling हर, या कह दीजिएगा हिम, जो आप लिखना चाहें। तो जनरल तौर पर स्माइल इंट्रांजिटिव है, उसको ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए। जब verb को ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए तो वो ऑब्जेक्ट हमेशा आप प्रपोजिशन को मार्क करेंगे, because object लेने का काम दो ही टर्म्स कर सकते हैं, या तो प्रपोजिशंस के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं या फिर verbs के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं। तो आप यहां पर प्रपोजिशन ऐड करेंगे और आपका sentence complete. He is dancing, यार ऑब्जेक्ट ऐड करना है, the garden, रफली लिख रहा हूं, माफ कीजिएगा, the garden मैंने यहां पर ऐड कर दिया। अब डांस इंट्रांजिटिव है, गार्डन ऑब्जेक्ट नहीं ले पाएगी, तो एक काम कीजिए प्रपोजिशन को मार्क कर दीजिए, he was dancing in the garden, जैसा आप मेंशन करना चाहें, ठीक है। बर्ड्स फ्लाई, चिड़िया उड़ती है तो उड़ती है। अब बर्ड्स फ्लाई अपने आप में कंप्लीट है, मुझे इसमें स्काई ऐड करना है, तो मैं ये तो नहीं कहता birds fly the sky, preposition add कर दीजिए ना। जब verb intransitive ऑब्जेक्ट नहीं ले सकती तो प्रपोजिशन को दे दीजिए, birds fly in the sky. सूरज को हम उठाने जाते हैं क्या सुबह सुबह? अपने आप उठ जाता है, सूरज निकल गया तो निकल गया, कंप्लीट है। The sun rises, नहीं यार कहां से निकला, वैसे तो एडवर्ब है, प्लेस दिखा रही है, फिर भी the sun rises east या the sun rises the east, incomplete होगा because verb को ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए, वो ऑब्जेक्ट फिर आप प्रीपोजिशन को दे दीजिए, the sun rises in the east कहा जा सकता है। कंक्लूजन इस बात का अगली स्लाइड में आप बहुत अच्छा देखेंगे कि जिन verbs को हाँ ऑब्जेक्ट की जरूरत नहीं होती उन्हें इंट्रांजिटिव कहा जाता है, जिनके साथ ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए, और जिनको अपना मीनिंग कंप्लीट करने के लिए ऑब्जेक्ट की जरूरत होती है उन्हें ट्रांजिटिव कहा जाता है। The verbs which do not need any object to complete their meaning are said to be intransitives, whereas transitives are the verbs which need an object to complete their meaning in general. हाँ, इंग्लिश में कई सारी verbs को दोनों तरह से बिहेव कराया जा सकता है। बहुत जल्द देखिए, इन एग्जाम्पल्स का ध्यान रखें। आप हंस क्यों रहे थे, कंप्लीट है। इंडिया ने हरा दिया, इनकम्प्लीट है। आप ये स्लाइड लिखिए, next slide. Have a look at these examples.
ओके, कुछ एग्जाम्पल आपको लिखे हैं जिनसे कि आप खुद कभी वेरिएट कर पाएं। सिंपल सी रिक्वेस्ट है, हम्बल रिक्वेस्ट है, रटकर ना चलें कि ये ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है। सर कैसे पहचानते हैं ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव है, तो माफी, बट हमेशा एक ही चीज कही है, किसी भी लैंग्वेज में किसी भी शब्द का फंक्शन जो है उस सेंटेंस में उसके इस्तेमाल के लिए दिखाया जा सकता है। आप उसे डिक्शनरी से रटकर कभी एग्जिस्टेंस में नहीं दिखा सकते। गिवन स्टेटमेंट में उसका वेरिएशन चेंज किया जा सकता है, ये बात मैंने हमेशा कही है। तो वुड लव टू रिपीट कि किसी verb को ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव जज करने से पहले कि नहीं ये तो ट्रांजिटिव होती है, अरे ना इंट्रांजिटिव होती है, सेंटेंस दिखाइए कि इस सेंटेंस में से किस तरह इस्तेमाल किया गया है, because English में काफी सारी verbs दोनों तरह से बिहेव की और कराई जा सकती हैं। कुछ एग्जाम्पल्स आपको मार्क करना चाहूंगा। The very first one, birds fly in the sky. हाँ, एक चीज और, पुराने लोग आपका रिवीजन, नए हैं ध्यान रखिएगा। प्रपोजिशंस के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, verbs के साथ भी ऑब्जेक्ट आते हैं, और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हमेशा नाउन प्रोनाउन हो सकते हैं। जबकि एक चीज जो नए हो उनसे कह दूं, क्योंकि इस वक्त तक मैंने एडवर्ब्स नहीं पढ़ाई हैं, इंग्लिश में टाइम, इंग्लिश में प्लेस, इंग्लिश में मैनर दिखाने वाली चीजें एडवर्ब्स होती हैं, प्लीज ध्यान रखिएगा। तो मुझे उन दो लाइन से काम है। Birds fly in the sky, अब ये फ्लाई मैंने यहां पर भी इस्तेमाल की है, फ्लाई मैंने यहां पर भी इस्तेमाल की है। We eat so that we may live, eat यहां पर भी है, ईट यहां पर भी है, टेंस के हिसाब से फॉर्म चेंज हो गई। सिट यहां पर भी है, सिट यहां पर भी है, फॉर्म चेंज हो सकती है। जज कीजिए, birds fly in the sky, मुझे नहीं पता, आशा रखता हूं एक और स्लाइड लिखूंगा, शायद आप कंफर्टेबल हो इस बात में। ट्रांजिटिव है कि इंट्रांजिटिव है, रटी हुई बात है, मुझे नहीं पता, मुझे सिर्फ इतना बताइए इसके पास ऑब्जेक्ट है। इंडिया डिफीटेड इन ऑस्ट्रेलिया जा रहा है, ऑब्जेक्ट नहीं है, क्योंकि जो स्काई ऑब्जेक्ट है वो किसके पास है, वो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। हो सकता है ऐसी चीजें आपको ऑकवर्ड लगे, बट एक बार जब रिदम बनी कभी परेशानी नहीं होगी, ये मेरी तरफ से श्योरिटी है। इन प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के पास अपना ऑब्जेक्ट है, तो ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। क्या verb के पास ऑब्जेक्ट है? verb के पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। ग्रामेटिकल सेंस, मुझे हिंदी नहीं आती। हाँ, अगर मुझे इसको ट्रांसलेट करना आता है तो मैं साधा भी जानता हूं। चिड़िया उड़ती है, खुद से उड़ जाती है, कोई उड़ाने नहीं जाता उसको इन जनरल। और हाँ, चिड़िया उड़ती है, आसमान में उड़ती है, घर पर उड़ती है, नीचे उड़ती है, पाताल लोक में उड़ती है। प्लेस दिखाने का काम एडवर्ब्स का होता है। इंट्रांजिटिव because fly के पास कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, ऑब्जेक्ट प्रपोजिशंस नहीं होते, ऑब्जेक्ट नाउन प्रोनाउन होते हैं। चिड़िया उड़ती है, खुद से उड़ जाती है। मुझे गाड़ी चलानी आती है, मुझे कार भी चलानी आती है, बाइक भी चला लेता हूं, मैं तो प्लेन भी उड़ा लेता हूं।
अब इस केस में फ्लाई का मतलब यहां उड़ने से नहीं है, हिंदी में जैसे वेरिएशन आते हैं उड़ना, उड़ाना, हालांकि इंग्लिश में कई verbs की स्पेलिंग चेंज की जाती है, आगे देखेंगे आप। लेकिन उड़ना कोई चीज है स्वतः खुद से, ऑब्जेक्ट नहीं होता। उड़ाना तो यार वो चिड़िया थी ना, मैंने उड़ा दिया उनको यहां से। अब इस केस में ऑब्जेक्ट है, वो खुद नहीं उड़ी, मैंने उनको उड़ाया था। I can fly what an aeroplane, तो मैं तो प्लेन भी उड़ा लेता हूं। अब यहां पर फ्लाई के पास ऑब्जेक्ट है क्या, एरोप्लेन, और जब आपके पास ऑब्जेक्ट है तो आपको ट्रांजिटिव मार्क किया जाएगा। जब आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं है, प्रीपोजिशन के पास ऑब्जेक्ट है, तो आपको इंट्रांजिटिव मार्क किया जाएगा। I must be clear, वापस कह दूं, birds fly in the sky में कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है। इन the sky preposition का ऑब्जेक्ट है, इन the sky intransitive, कोई ऑब्जेक्ट नहीं उसके पास, ऑब्जेक्ट नाउन प्रोनाउन होते हैं। जबकि birds, I am sorry, I can fly an aeroplane, मैं तो प्लेन भी उड़ा लेता हूं। अब इस केस में फ्लाई ट्रांजिटिव है इस सेंटेंस में, क्योंकि उसके पास ऑब्जेक्ट है, उसे ट्रांजिटिवली बिहेव कराया गया है। सर नहीं समझ में है, दोबारा देखते हैं। एक इंग्लिश की प्रोवर्ब है, कहावत है, मैं और आप चेंज नहीं कर सकते। We eat so that we may live. हम लोग इसीलिए खाते हैं, क्या खाते हैं, अरे उससे फर्क नहीं पड़ता, हर किसी का अपना अपना खान पान है, बट हम लोग खाते पीते इसीलिए हैं जिससे कि जिंदा रह पाएं। हाँ, इस बात की श्योरिटी नहीं है कि खाएंगे पिएंगे तो हमेशा जिंदा रहेंगे, इसीलिए पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए मे का इस्तेमाल किया। ठीक है, प्रॉवर्ब है, मैं और आप चेंज नहीं कर सकते। ईट के पास कोई ऑब्जेक्ट है, आप जानते होंगे इतना तो, सो that English में कंजंक्शन होता है, तो कंजंक्शन नया सेंटेंस जोड़ने के काम करते हैं। एक सेंटेंस यहां से हो गया we may live, एक सेंटेंस यहां फिनिश हो गया we eat, हम लोग खाते पीते, भाई खाने पीने पे ध्यान दो। अब मैंने आपको ये बताया क्या खाने पर ध्यान दो, क्या पीने पर ध्यान दो, तो मुझे ऑब्जेक्ट देने की जरूरत नहीं है, थोड़ा खाया पिया करो। अब क्या खाया पिया करें डजेंट मैटर, लेकिन हाँ, we eat so that we may live, conjunction, नया सेंटेंस, पुराना सेंटेंस, ईट के पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, यूज्ड इंट्रांजिटिवली। लेकिन वो क्यों पिज्जा रखा था यहां पर, वो कहां गया, वो तो मैंने पहले ही खा लिया था। I have eaten that pizza, मैं कई बार कहा होगा, आज शायद लिखित में वापस मेंशन कर दूं, इसका प्रोनाउंसिएशन पिज्जा नहीं होता, माफ कीजिएगा, एटलीस्ट जो लोग मुझसे जुड़े हैं आप ध्यान रखें। प्रोनाउंसिएशन के लिए इसको PITSA रखा जाता है। इंग्लिश का शब्द है नहीं, इटालियन टर्म है, इसीलिए वहीं के प्रोनाउंसिएशन को फॉलो करता है। This is pizza और पिज्जा, दोनों साउंड होते हैं, pizza pizza. So I have eaten या you have eaten that pizza, वो तो मैंने ही खा लिया। अब एक चीज यहाँ पर खाने की बात की जाएगी तो मैंने पिज्जा खाया, मैंने चावल खाए, मैंने खाना खाया, मैंने डिनर कर लिया। आपके पास ऑब्जेक्ट है, और जब आपके पास ऑब्जेक्ट है, क्या खाया, पिज्जा खाया था। जब आपके पास ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्वियसली उसका ऑब्जेक्ट है, मस्ट बी यूज्ड ट्रांजिटिवली। तो ईट इस सेंटेंस में ट्रांजिटिव है, इस सेंटेंस में इंट्रांजिटिव है। एक और चेक करते हैं, चुपचाप बैठ जाओ। अब वो बेचारा नीचे बैठ गया, फिर क्या करें। डाउन इंग्लिश में एडवर्ब होती है, सर कैसे पता, वीडियोस देखिए या तब तक डिक्शनरी की मदद लीजिए। डाउन एडवर्ब है तो ये किसी का ऑब्जेक्ट नहीं है, माफ कीजिएगा, ये इसका ऑब्जेक्ट नहीं है, ये एडवर्ब है, प्लीज ध्यान रखें। कोई ऑब्जेक्ट है और सीधी सी बात है, बैठ जाओ, तो इसमें एक्शन खुद तक कंप्लीट है, किसी तक आगे बढ़ाने की जरूरत नहीं है। यूज्ड इंट्रांजिटिवली, इंग्लिश में सिट अक्सर इंट्रांजिटिवली यूज करते हैं हम लोग। सिट डाउन, इंट्रांजिटिव, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, कोई बिठा नहीं रहा, आपको बैठना है खुद से, सब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट नहीं है। बच्चा था एक यहां पर, वो कहां गया? अरे वो तो मैंने वहां अंदर बिठा दिया उसको, उसको तो मैंने दीवार पर बिठा दिया। For example, I set the baby कहां? On the wall. तो मैं खुद बोल देता हूं भाई इसको साइड रखो, ये प्रपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। वॉल किसका ऑब्जेक्ट है? प्रपोजिशन का। लेकिन बेबी किसका ऑब्जेक्ट है? यहां इसका मतलब बैठने से नहीं है, बिठाने से है। वो गेस्ट आए थे, वो कहां गए? उनको मैंने हॉल में बिठा दिया है, वो लोग बाहर बैठे हैं, थोड़ी देर से मिलता हूं आपसे। अब बैठना खुद से होता है स्वतः, इंट्रांजिटिव, लेकिन बिठाने के लिए ऑब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट भी चाहिए, यूज्ड ट्रांजिटिवली। आशा रखता हूं इन तीन एग्जाम्पल से क्लियर हो, अलग अलग वेरिएशंस। नेक्स्ट स्लाइड में फिर आप देखेंगे। पर जनरली कहना चाहूं, इन कुछ चीजों से आप जज कर सकते हैं सिंपल स्टेटमेंट्स में, कॉम्प्लेक्स में नहीं। प्रपोजिशन के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं, verb के साथ ऑब्जेक्ट आते हैं। रामबाण है, कहीं भी इस्तेमाल कर लीजिए। चिड़िया उड़ती है खुद से, ऑब्जेक्ट नहीं है मेरे पास। स्टेटमेंट में भी प्रपोजिशन के पास ऑब्जेक्ट है, verb के पास ऑब्जेक्ट नहीं है, यूज्ड इंट्रांजिटिवली। लेकिन मुझे गाड़ी चलानी आती है, प्लेन भी उड़ाना आता है मुझे, तो उड़ना उड़ाना। अब आप इसे हिंदी में नहीं रट सकते, सर फ्लाई मतलब उड़ना होता है कि उड़ाना होता है? भाई सेंटेंस ही दिखाएगा उसका इस्तेमाल किस तरह किया गया है, प्लीज मत रटिए। So I can fly an aeroplane, fly intransitive होती है, हाँ होती है, लेकिन सेंटेंस में उसके पास ऑब्जेक्ट है, मस्ट बी ट्रांजिटिव। हम लोग खाते पीते हैं जिससे कि अपनी जिंदगी खाया पिया करो, हेल्थ is wealth, पहले खाओगे पियोगे अच्छी हेल्थ होगी, जिंदा रहोगे, चलेगा। ईट के पास ऑब्जेक्ट नहीं, क्या खाना है, इंट्रांजिटिवली। लेकिन हाँ ईटन, क्या मैंने खा लिया, खाना हो गया, हाँ मैंने खा लिया उसको। जब आप ऑब्जेक्ट दिखा देंगे, यूज्ड ट्रांजिटिवली। बैठ जाइए, वो खुद से बैठ गया, सिट डाउन, इंट्रांजिटिव, ऑब्जेक्ट नहीं उसके पास, एडवर्ब है। लेकिन वो उनको तो मैंने वहां बिठा दिया, वो बच्चा तो मैंने फिर बिठा दिया उसको वहां पर, हम उसे ट्रेन में बिठाकर आ गए। अब उस केस में आपके पास ऑब्जेक्ट है। तो एक अच्छी किताब से मैंने कुछ शब्द पढ़े, मुझे बहुत अच्छे लगे, थोड़े डीप वर्ड्स मैं रिवाइज कर दूंगा, बट सुन लीजिएगा कि किसी verb को यह डिफाइन करना कि वो ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है, ग्रामेटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से कहना गलत होता है, because आप नहीं बता सकते कि वो ट्रांजिटिव है कि इंट्रांजिटिव है। लेकिन हाँ, किसी verb को उस सेंटेंस में ट्रांजिटिवली बिहेव कराया गया है या फिर इंट्रांजिटिवली बिहेव कराया गया है, ये कहना बेहतर होता है। I repeat, कोई verb ट्रांजिटिव है या फिर इंट्रांजिटिव है, ये कहना थोड़ा गलत होगा, because English में verbs ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव दोनों तरह से बिहेव कर सकती हैं काफी सारी। कहिए उस सेंटेंस में उसको ट्रांजिटिवली बिहेव कराया गया है, यानी उसके पास ऑब्जेक्ट है, या फिर उसे इंट्रांजिटिवली बिहेव कराया गया है, उसके पास ऑब्जेक्ट नहीं है। Because वापस कहना चाहूंगा, most of the verbs in English behave transitively as well as intransitively. आशा रखता हूं इन तीन वर्ड से आपको समझ आया होगा, और स्लाइड में कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं।
कुछ और वर्ड से इसी बात को देखें। ओके, लास्ट स्लाइड, वापस नेक्स्ट स्लाइड। किसी verb को ट्रांजिटिव कहना इंट्रांजिटिव कहने से बेहतर होगा उस सेंटेंस में उसे ट्रांजिटिवली बिहेव कराया है या फिर इंट्रांजिटिवली। जरा चेक करते हैं। He fought very well, उस लड़ाई में आप शेर की तरह लड़े थे, आप बहुत अच्छा लड़े थे। बोलना तो नहीं चाहिए, लड़े बहुत अच्छे थे, लेकिन fine. He fought very well, well adverb है, वेरी एडवर्ब है, साइड रखूंगा, किसी का ऑब्जेक्ट नहीं है। verb के ऑब्जेक्ट हमेशा नाउन प्रोनाउन हो सकते हैं, ध्यान रखिएगा, जो ऑब्जेक्ट आपके बिहेव करते हैं। एडवर्ब्स किसी का ऑब्जेक्ट नहीं होती। He fought very well, आप बहुत अच्छा लड़े थे। किससे लड़े थे मैंने आपको नहीं बताया, उस लड़ाई में आप बहुत अच्छे से लड़े थे, किससे लड़े बताना जरूरत नहीं है, सेंटेंस दिखाएगा ना। फाइट के पास यहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, you have to call this intransitive because sentence में उसके पास ऑब्जेक्ट नहीं है, यूज्ड इंट्रांजिटिवली, नो ऑब्जेक्ट, कोई ऑब्जेक्ट नहीं है। He dedicated his life to fighting racism. किसी को ये ना लगे सर टू के साथ तो V1 आएगा ना, टू फाइट रेसिज्म। ये डेडिकेटेड टू वाला अभी आप जितना जानते हैं, अगर आप एडवांस verb देख चुके हैं तो वहां देख लीजिएगा, कई वर्ड्स के साथ इंग्लिश में टू प्लस ing आती है, मैं स्टेप आने पर पढ़ा दूंगा। डेडिकेटेड टू के साथ इंग्लिश में ing आती है, this is fine, ये गलत नहीं है, ध्यान रखिएगा। अच्छा, फाइट जनरली हमें रटा होता है ना, फाइट विद से लड़ाई करना, क्योंकि हिंदी में सेटिस्फैक्ट्री लगता है। प्लीज माफ कीजिएगा, हर चीज एग्जैक्टली ट्रू नहीं होती, मैं खुद हिंदी में समझाता हूं लेकिन ग्रामर एग्जैक्टली सेम नहीं हो सकती, वेरिएशंस जरूर आते हैं। याद है लास्ट स्लाइड से पिछली स्लाइड में, the army attacked on the terrorist, army ने टेररिस्ट पर अटैक कर दिया, सही नहीं है, the army attacked the terrorist होता है, आप चेक कर सकते हैं। टू फाइटिंग रेसिज्म, अब जिंदगी भर उसने रेसिज्म से फाइट करने में गुजार दी तो रेसिज्म से फाइट नहीं की। अब आप मन में सोच सकते हैं सर के लिए फाइट किया होगा, मतलब इस चीज के लिए लड़े, तो यहां माफी, ना मैं ग्रामेरियन हूं ना आप ग्रामेरियन हैं। एग्जैक्टली ये स्टेटमेंट ऑक्सफोर्ड से कॉपी है, ऑक्सफोर्ड से ये स्टेटमेंट लिया है, तो आप और मैं गलत हो सकते हैं, ऑक्सफोर्ड गलत नहीं होगी, मान लीजिएगा। इंग्लिश में फाइट ट्रांजिटिव होती है। एक लाइन मुझे अभी याद आई, एक कॉमन एग्जांपल गूगल करके देखिएगा, दी एंट्स, आंट्स कह लीजिए, चींटियां, fought the wasps, WASPS, the ants fought the wasps। ये एक तरह का कीड़ा होता है जिसे कहा जाता है। तो अब इसकी हिंदी मैं भी ना कर पाऊं क्योंकि मेरी मातृभाषा में तो मैं वही कहूंगा जो चींटियां थीं वो उस कीड़े से लड़ रही थीं या उन कीड़ों से लड़ रही थीं, प्रपोजिशन आएगा। इंग्लिश में फ्लैट स्टेटमेंट लिखा जाता है, the ants fought the wasps, कोई विद फॉर कोई प्रपोजिशन नहीं आता। आंट्स सब्जेक्ट है, फॉट verb है और कीड़ा आपका डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। इंग्लिश में फाइट ट्रांजिटिव भी होती है। एक सैंपल उसी का, Fighting what? Fighting racism. तो रेसिज्म फाइट का ऑब्जेक्ट है और जिसके पास ऑब्जेक्ट होता है उसे फिर ट्रांजिटिव ही कहा जाता है। तो इस एग्जाम्पल में ट्रांजिटिव है, उस एग्जाम्पल में इंट्रांजिटिव है। The driver stopped the train. Driver, आपने गाड़ी क्यों रोक दी? तो स्टॉप का मतलब रोकने से भी हो जाता है, रुकना भी हो जाता है। अब जब आपके पास सीधी सी बात है, ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट मतलब नाउन प्रोनाउन है, तो जब आपके पास ऑब्जेक्ट है आप उसे ट्रांजिटिव बिहेवियर कहेंगे। पता नहीं चलते चलते यार गाड़ी अचानक से बंद हो गई, अचानक से रुक गई, जो ट्रेन थी पता नहीं वहां पहुंचे अचानक से रुक गई। The train stopped suddenly. Suddenly adverb है, आपकी कहानी में एल्वा लगा है तो एडवर्ब में होगी, हमेशा ऐसा नहीं होता, माफ कीजिएगा, बट ये एडवर्ब है। अब इसके पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है और जब आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं होता तो आप उसे हमेशा इंट्रांजिटिव बिहेवियर देते हैं। अब इस बात पर लड़ना, जैसे कई बार मुझे भी कमेंट्स मिल जाती हैं, ऐसा होता है वैसा होता है, सेंटेंस दिखाइए, सेंटेंस बताएगा कैसा होता है, शब्दों से नहीं लड़ा जाता, लैंग्वेज है, सब्जेक्ट नहीं है। स्टॉप इंट्रांजिटिव भी होती है, स्टॉप ट्रांजिटिव भी होती है। सेंटेंस के नीड के हिसाब से ऑब्जेक्ट है ट्रांजिटिव, ऑब्जेक्ट नहीं है इंट्रांजिटिव। और भी कुछ एग्जांपल्स, मतलब बहुत सारे हैं, कितने बोलूं, बट हाँ आशा रखता हूं उनसे आप समझ पाए। He is dancing, वो डांस कर रहा है, एंड his brother singing, उसका भाई गा रहा है। तो वो डांस कर रहा है, उसका भाई गा रहा है, क्या गा रहा है? अब ये मैंने आपसे नहीं पूछा यार, वो गाता है बस, मुझे इतना पता है वो गाता है। हॉलीवुड गाने गाता है, बॉलीवुड गाने गाता है, नहीं वो तो भजन गाता है। तो मैंने आपसे ऑब्जेक्ट नहीं पूछा क्या गाता है, लेकिन उसका भाई डांस कर रहा है और वो गा रहा है। यहां पर सिंगिंग के पास कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, और जब आपके पास ऑब्जेक्ट नहीं है, यूज्ड इंट्रांजिटिवली, ओके। लेकिन he is singing a Hollywood song, he is singing a Bollywood song, he is singing bhajan कह दीजिए। अब यहाँ पर आपके पास ऑब्जेक्ट है, कैसा? भाई वो तो हॉलीवुड सॉन्ग्स गाता है, वो बॉलीवुड नहीं गाता, या फिर जब आप कहना चाहें, जब आपके पास ऑब्जेक्ट है, सॉन्ग ऑब्वियसली कौन सा, ऐसा वैसा, एडजेक्टिव्स क्वालिटीज उसकी, तब आप उसे कहिएगा ट्रांजिटिव है, because आपके पास ऑब्जेक्ट मौजूद है। ठीक है, क्विक रिकॉल इस बात का, आगे और भी वर्ड्स बोलने मुझे। Fought very well, adverb, adverb, no object, क्योंकि ऑब्जेक्ट नाउन प्रोनाउन होते हैं, intransitive. Fight racism, fought the insects, आप उस केस में उसे ट्रांजिटिव कहिए, आपके पास ऑब्जेक्ट है। स्टॉप्ड the train, object है, ट्रांजिटिव। स्टॉप्ड सडनली या सडनली स्टॉप्ड, अब इसके पास ऑब्जेक्ट नहीं है, एडवर्ब है, इंट्रांजिटिवली इस्तेमाल की गई है। सिंगिंग जब फ्लैट हो जाएगी तो उस केस में उसके पास कोई ऑब्जेक्ट नहीं है, इंट्रांजिटिव। लेकिन सिंग अ सॉन्ग, एक गाने सुना दो यार, सिंग अ सॉन्ग कहिएगा, उस केस में आपके पास ऑब्जेक्ट है, यूज्ड ट्रांजिटिवली। हजारों से ज्यादा एग्जांपल्स इस बात के लिए रखे जा सकते हैं, बट आशा करता हूं आपको समझाया होगा कि sun rises in the east कहोगे तो इन the east preposition का ऑब्जेक्ट है, राइज पर ही सेंटेंस खत्म है, verb का एक्शन खत्म है, इंट्रांजिटिव, लेकिन आप ऑब्जेक्ट दे दीजिएगा ट्रांजिटिव। कई एग्जाम्पल्स हैं, एक दिमाग में आ गया वापस बोल देता हूं। We eat So that we may live, last line में लिखा हुआ था, we eat so that we may live. अब लिव के पास भी तो ऑब्जेक्ट नहीं था, मैंने सिर्फ ईट का जिक्र किया, फाइन। लिव के पास ऑब्जेक्ट था नहीं, ताकि हम जिंदा रह पाए। लिव कह दीजिए, नो ऑब्जेक्ट, इंट्रांजिटिव। जा सिमरन जा, जी ले अपनी जिंदगी। I am going to live my life, Justin Bieber का भी सॉन्ग है, I am gonna live my life. अब live what? My life, sing a song, fought a battle, जो भी आप कहना चाहें। जब लिव के पास ऑब्जेक्ट होगा, लिविंग my life, सुना होगा लिव my life, उस केस में आपके पास ऑब्जेक्ट है, I have to live what? My life, singing a song, killed a snake, transitive है। ओके, आप इन वर्ड्स को लिखिए, आगे और देखते हैं। जरा इन चीजों पर नजर डालिए। ठीक है, ये तो हम सब ने रट लिया, पढ़ लिया बचपन से कि ट्रांजिटिव वो होती है जिनको ऑब्जेक्ट चाहिए, इंट्रांजिटिव्स को ऑब्जेक्ट नहीं चाहिए, फाइन। किसी ने ये नोटिस कराया कि वो ऑब्जेक्ट क्या क्या हो सकता है? Because language एक शब्द से तो नहीं बनती, बहुत सारे वेरिएशंस होते हैं किसी भी लैंग्वेज में कहने के, बोलने के, बताने के, लिखने के। तो एक बहुत अच्छी स्लाइड, एडवांस्ड ही कहूंगा मैं इस वीडियो का, इसको ध्यान से देखिएगा और ध्यान से सुनिएगा। आशा रखता हूं कुछ समझा पाऊं आपको एक्स्ट्रा इन्फो दे पाऊं कि किसी transitive verbs के जो ऑब्जेक्ट होते हैं, सॉरी, किसी transitive verb के जो ऑब्जेक्ट होते हैं वो सिर्फ एक शब्द में ना होकर पूरे का पूरा फ्रेज, क्लॉज, जेरंड्स, इन्फिनेटिव और भी बहुत सारे शब्द होते हैं। आशा करते हैं इन एग्जाम्पल से जज करते हैं। The very first one, he invited his friend. उसने अपने दोस्त को बुलाया था, मुझे नहीं बुलाया। इनवाइट वापस verb है, ही सब्जेक्ट है, और आपके पास उसका दोस्त जो है वो किसको बुलाया था? अपने दोस्त को बुलाया था। आपके पास ऑब्जेक्ट मौजूद है, बट मार्क my words, यहां पर जो ऑब्जेक्ट है वो एक नाउन है। तो हाँ, किसी verb का जो ऑब्जेक्ट हो सकता है ट्रांजिटिव का, ऑब्वियसली इंट्रांजिटिव्स के ऑब्जेक्ट होते नहीं है, वो एक नाउन हो सकती है। He killed a snake noun है। इंडिया डिफीटेड ऑस्ट्रेलिया नाउन है। नाउन्स ऑब्जेक्ट बिहेव करती हैं, मैंने तो हमेशा कहा है इस बारे में। अच्छा, बाद में उसका कॉल मुझे भी आ गया था, मुझे भी बुला लिया उसने। He invited me, आप जानते हैं। अब जो ऑब्जेक्ट है ऑब्वियसली वो नाउन ना होकर एक प्रोनाउन है, तो ठीक है, किसी verb का ऑब्जेक्ट नाउन भी हो सकता है, किसी verb का ऑब्जेक्ट प्रोनाउन भी हो सकता है, हमेशा कहा, बट वन वर्ड्स में पॉसिबल है।
आप पढ़ेंगे आगे, और अगर प्रीमियर नहीं देख रहे हैं तो प्लेलिस्ट चेक कीजिए, शायद आपको मिल जाए। इन्फिनेटिव्स, पार्टिसिपल्स, जेरंड्स, इसी का advanced video, advanced fraction verbs का ही। He wants to leave this city. He wants, उसे चाहिए, क्या चाहिए? एक नया मोबाइल फोन चाहिए, खाना चाहिए, नौकरी चाहिए, जो भी कहेंगे वो उसका ऑब्जेक्ट होगा। और वो चाहता है, एक फोन चाहता है, एक नौकरी चाहता है, रोजगार चाहता है, खाना पीना चाहता है, इस शहर को छोड़ना चाहता है। ऑब्जेक्ट तो वही है, वो चाहता क्या है? मुझे चाहता है, आपको चाहता है, नौकरी चाहता है, इस शहर को छोड़ना चाहता है। इंग्लिश में इन्फिनेटिव्स नाउन की तरह भी बिहेव करते हैं। थोड़ा माफी चाहूंगा इस बात को शायद अभी ना समझा पाऊं आपको, बट आगे देखिएगा इन्फिनेटिव्स इंग्लिश में नाउन बिहेवियर भी देते हैं। तो ये है एज अ नाउन, लेकिन है इन्फिनेटिव। आप सब जानते होंगे इंग्लिश में to plus V1 noun का बिहेवियर दे सकती है, बट इन्फिनेटिव तो कही जाती है, बहुत जल्द पढ़ेंगे। तो he wants to leave this city, यहां पर जो ऑब्जेक्ट है वो सिर्फ नाउन नहीं है, सिर्फ प्रोनाउन नहीं है, लेकिन ऐसे किसी भी वेरिएशन से, हाँ वो बिहेव नाउन की तरह ही करेगा, लेकिन है क्या, तो वो इन्फिनेटिव है। इंग्लिश में इन्फिनेटिव्स भी verbs के ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। I have to go जैसे एग्जांपल आपने सुने होंगे। I want to say something, to say किसी verb का ऑब्जेक्ट है, I want to say something, infinitive to plus V1 किसी verb के ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। I love music, music पहले से नाउन है। I love you, you pronoun है। I love singing, मुझे तो वैसे भी पसंद है। I love dancing, I love जो भी आप कहना चाहें। इस केस में सिंगिंग किसी verb की आईएनजी फॉर्म है जो किसी का ऑब्जेक्ट है। जो लोग जानते हैं अच्छी बात है, आगे वीडियोस में देखिएगा, पढ़ेंगे डिटेल में। जेरंड्स भी इंग्लिश में verb के ऑब्जेक्ट हो सकती हैं, because gerund भी नाउन की तरह बिहेव करती हैं और जेरंड्स किसी verb के ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। I like, जब आप अपनी हॉबीज बताते हैं तो यही तो बोलते हैं, I love dancing, singing, swimming, painting, sketching, जो आप कहना चाहें वो सारी चीजें आपकी हमेशा जेरंड्स कहलाती हैं। verb की आईएनजी फॉर्म जो नाउन की तरह बिहेव करे, इसीलिए फर्स्ट वीडियो में कहा था आईएनजी लगाकर verb verb नहीं रह जाती, या तो जेरंड होगी या फिर पार्टिसिपल होगा। और भी फंक्शंस होते हैं, बाद में देखेंगे, ठीक है। I know Ravi, Ravi noun है, मैं रवि को जानता हूं, नाउन एज ऑब्जेक्ट मैं दिखा चुका। I know you, मैं आपको भी जानता हूं, you pronoun है, नो का ऑब्जेक्ट हो सकता है। तो एक एक शब्द से क्यों बात करें। हाँ मुझे पता है पियानो कैसे बजाते हैं, हाँ मुझे भी पियानो बजाना आता है, हाँ मुझे पता है कि अननोन से कैसे बात करते हैं, हाँ मुझे भी इंग्लिश बोलनी आती है। अब I know, हाँ मुझे पता है, क्या पता है कि पियानो कैसे बजाते हैं, हाँ मुझे पता है क्या कि फॉर एग्जाम्पल मुझे तैरना आता है, इंग्लिश में कई लोगों ने पढ़ा होगा आप में से, I know to swim ना होकर I know how to swim, adverb है किसी काम को करने का तरीका दिखाने के लिए। I know how to swim, हाँ तैरना मुझे भी आता है। अब इस केस में एक शब्द नहीं है, मुझे आता तो है, क्या आता है? पियानो बजाना आता है। ये पूरी की पूरी जो फ्रेज है वो उसका ऑब्जेक्ट है, क्योंकि एक शब्द नहीं है। मैंने समझाया था, आप चेक कर सकते हैं फ्रेज क्लॉज की डेफिनेशन इनिशियल वीडियोस में, जब मैंने यूट्यूब पर वीडियोस डालना स्टार्ट किया था। बेसिक्स ऑफ इंग्लिश का प्लेलिस्ट होगा, आप चाहें तो उसमें देख सकते हैं। फ्रेज भी किसी की ऑब्जेक्ट हो सकती है। फ्रेज मतलब चंद शब्दों का समूह, सिंगल वर्ड नहीं, जो किसी का सब्जेक्ट बिहेव करे, ऑब्जेक्ट बिहेव करे, एडवर्ब भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। तो हाँ मुझे पता है, I know how to swim, I know how to play piano, I know how to play guitar, I know how to talk to a stranger. हाँ मुझे पता है अजनबी से कैसे बात करते हैं, मुझे बाखूबी पता है। तो I know verb है, लेकिन क्या पता है आपको? हाँ मुझे पता है तुम कहाँ रहते हो, तो ये सब मुझे पता है। ये पूरी की पूरी फ्रेज उसका ऑब्जेक्ट हो सकती है। और हाँ मुझे पता है कि तुम ईमानदार हो। मैंने आपको समझाया था क्लॉज उन्हें कहा जाता है जिसके पास खुद का सब्जेक्ट है, खुद की verb होती है, लेकिन किसी और पर डिपेंडेंट हो सकते हैं, क्लॉज कहलाते हैं। Subordinate clause, principal clause, main clause, subordinate clause, कौन सा है उससे मतलब नहीं है, लेकिन हाँ क्लॉज भी किसी verb के ऑब्जेक्ट हो सकते हैं। एक कंप्लीट क्लॉज CLAUSE भी किसी verb का ऑब्जेक्ट हो सकता है। थोड़ा सा एडवांस्ड है, माफी चाहूंगा अगर इन बेसिक्स से आप अवगत नहीं है तो मेरे वीडियोस में चेक कर सकते हैं, आप प्लीज देख लीजिएगा। एक बार वापस कहना चाहूं, कोई verb का ऑब्जेक्ट नाउन भी हो सकती है, किसी verb का ऑब्जेक्ट प्रोनाउन भी हो सकते हैं, कोई verb का ऑब्जेक्ट इन्फिनेटिव भी हो सकता है बिहेविंग एज अ नाउन, किसी verb का ऑब्जेक्ट जेरंड भी हो सकती है, because gerund English में नाउन ही होती है। वो नाउन एक शब्द की हो सकती है, वो नाउन 4-5 शब्दों की भी हो सकती है, फ्रेज कहा जाता है। और हाँ वो नाउन पूरा का पूरा सेंटेंस बिहेवियर भी दे सकती है, जिसे हम लोग क्लॉज कहते हैं। क्लॉज के पास खुद की verb होती है, मैंने समझाया था, आप चेक कर सकते हैं। फ्रेजेस के पास खुद की verb नहीं होती। सर क्या बात कर रहे हैं, प्ले है ना verb यहां पर, माफी लास्ट वीडियो में कहा था ना, और अभी अभी आपके सामने है। इन्फिनेटिव्स नॉन फाइनाइट्स में आते हैं, नॉन फाइनाइट इंग्लिश में verb नहीं होती, इसके अलावा सारे काम कर सकती हैं, तो इसको प्लीज verb मत कहिएगा। अरे सर प्ले मतलब खेलना होता है, वो मीनिंग है, एक ग्रामर है। अभी इतना एक घंटा बोलकर वही समझाया, आगे कई वीडियोस में देखेंगे सेंटेंस में फंक्शन क्या है, इस बात पर हम उसका पार्ट ऑफ स्पीच डिराइव करते हैं, डिसाइड करते हैं। तो एक अच्छी बात आपको यहां सिखाई, एक नहीं बहुत सारी, कि verb को ट्रांजिटिव कहना बहुत अच्छी बात है, लेकिन I saw him, he saw me, इनसे आगे भी बढ़िए। वो ऑब्जेक्ट जो transitive verb का है वो noun, pronoun, infinitive, gerund, phrase, कोई पूरा का पूरा सेंटेंस भी हो सकता है। आप इसे लिखिए, थोड़ा सा और बोलना है।
चलिए, तो इतना तो समझा पाया आपको। आशा रखता हूं जो लोग मुझसे जुड़े हैं हमेशा अच्छा लगता है। लास्ट वीडियो को जब मैंने स्टेटस पर अपलोड किया था यूट्यूब कम्युनिटी में, तो आप ही लोगों ने, कई लोगों ने लिखा नीचे कमेंट्स में, अब होगा verbs का postmortem, and I love such comments, बहुत अच्छा लगता है आपसे। Thanks again for the encouragement and support. Time को लिमिट में ध्यान रखते हुए कई लोगों को प्रॉब्लम हो जाती है, हालांकि मुझे कोई दिक्कत नहीं, मेरे पास इतने अच्छे लोग हैं जिनको फर्क नहीं पड़ता वीडियो की लेंथ क्या है, बट फिर भी 1 our normally max हो जाती है, तो आगे और वीडियोस बना देंगे, कोई परेशानी नहीं है। इस वीडियो को मैं यहीं पॉज करना चाहूंगा, यहीं फिनिश करना चाहूंगा कह दीजिए, इन बातों के साथ कि हाँ, ट्रांजिट मतलब टू पास ओवर, जब आप अपना एक्शन आगे बढ़ा देते हैं उस चीज को ट्रांजिटिव कहा जाता है, जो verb अपना एक्शन आगे दे देती है, आगे ऑब्जेक्ट होगा, तो जिनके पास ऑब्जेक्ट होते हैं ट्रांजिटिव, और जो अपना एक्शन आगे नहीं बढ़ा पाती उन्हें हम इंट्रांजिटिव कहते हैं, उनके पास ऑब्जेक्ट की नीड नहीं होती। हाँ, ट्रांजिटिव intransitive verbs को कहने से बेहतर होगा कहिए उस गिवन स्टेटमेंट में उसे ट्रांजिटिव बिहेव कराया गया है या फिर इंट्रांजिटिव बिहेव कराया गया है। ये कुछ कई चीजें मैंने आपको मार्क की because English की most of the verbs transitive intransitive दोनों तरह से बिहेव कर सकती हैं, प्लीज ध्यान रखिएगा। तो हम बहस ना करें, ट्रांजिटिव होती है इंट्रांजिटिव होती है, सेंटेंस दिखाइए। और जो मेरा हमेशा आप लोगों से कहना होता है कि सेंटेंस के हिसाब से बात कीजिए, सिर्फ शब्द को लेकर उस पर लड़ाई ना करें, वो वोकैबुलरी होती है, ग्रामर नहीं होती है। फंक्शन क्या है, सेंटेंस दिखाएगा। और हाँ, किसी verb के ऑब्जेक्ट नाउन, प्रोनाउन, एक कंप्लीट फ्रेज, क्लॉज, इन्फिनेटिव और जेरंड जैसे शब्द भी हो सकते हैं। ओके, इस वीडियो को यहीं पॉज करूं। आशा रखता हूं आपको श्योरिटी दे पाए होंगा। हाँ, कभी लाइफ में आपको दिक्कत आए मुझे कमेंट्स में लिख दीजिएगा, टाइम उतना नहीं हो पाता लेकिन फिर भी कोशिश करूंगा कि आपको रिप्लाई वहां पर कर पाऊं किसी भी verb को लेकर जिसका आपको मीनिंग क्लैरिटी में ना हो कि ये ट्रांजिटिव है या फिर intransitive है। Thank you very much for your encouragement and support. इस वीडियो को यहीं फिनिश करना चाहूंगा कपल ऑफ नोटिफिकेशंस के साथ कि आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं with the same name English by Kapil Dev Sharma, जिससे क्योंकि कई लोग नए जो जुड़ते हैं उनको क्वेश्चन होता है अगली क्लास कब होगी, तो मैं टेलीग्राम पर डेली अपडेट कर देता हूं। जब जब क्लास है आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी, और भी कहीं अगर क्लासेस होती है मेरी तो उनकी भी आपको अपडेट्स मिलती रहेंगी। So please join my Telegram channel with the same name English by Kapil Dev Sharma, channel as well as group, जिसमें आप अपनी डाउट्स भी पूछ सकते हैं। Same name English by Kapil Dev Sharma, Telegram पर आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy पर प्लस एजुकेटर हूं, आप मुझे वहां फॉलो कर सकते हैं। कई क्लासेस free रहती हैं, आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहें तो SSC, PSC, UPSC, state level examinations, किसी भी चीज के लिए सब्सक्रिप्शन लेने से पहले फ्लैट 10% डिस्काउंट आप मेरे कोड से पा सकते हैं। That is Kapil sir, pretty simple, KAPILSIR, Kapil sir, as simple as that. Flat 10% discount किसी भी स्ट्रीम के सब्सक्रिप्शन से पहले। म्यूजिक का थोड़ा सा शौक है तो मेरा सेपरेट चैनल है, ये आपको दे दिया, कपिल म्यूजिक बॉय, आप चाहें तो थोड़ा बहुत वहां से एंटरटेन हो सकते हैं।
Thanks a lot for your kind encouragement and support. Would love to see you in the very next video for अच्छा नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़ना है? कई verbs ऐसी भी होती हैं जिनकी हल्की सी स्पेलिंग चेंज करके उनको ट्रांजिटिव से इंट्रांजिटिव या फिर इंट्रांजिटिव से ट्रांजिटिव बिहेव कराया जा सकता है। I repeat, some verbs can be transformed from transitive to intransitive or intransitive to transitive, can say vice versa with a slight change in their spelling. ये मैंने क्या कहा नेक्स्ट वीडियो में देखिए। Thank you very much. This is Kapil Dev Sharma. Would love to see you in the next video. Thanks for your support. Always welcome to my YouTube channel English by Kapil Dev Sharma. Thank you.